हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि गर्मियों के मौसम में नींबू के पौधे की कैसे देखभाल करें। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। तो स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे इस Surya gardening यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आगे। आज मैं आपको ऐसा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बताऊँगी जिसको डालने से आपके भी नींबू के पौधे फूलों से और फलों से लदे रहेंगे। इसी तरीके से मेरे इस नींबू के पौधे पर कुछ फल और फूल आए हुए हैं। हेलो फ्रेंड्स, आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना होगा कि आपके नींबू के पौधे फलों से या फूलों पर ना आए तो आप इन पौधों में ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल ना करें। तो आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़रों का जब इस्तेमाल करना है कि आपके नींबू के पौधों पर जब फूलों के चांस रहे या फल बने तो आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र इस्तेमाल कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आपको एक बात मैं अवश्य बता देती हूँ कि आपके नींबू के पौधे पर जब फूल आएँ तो आप महीने में दो बार शहद का स्प्रे अवश्य करना। शहद का स्प्रे करने से आपके नींबू के पौधे पर इतने फूल बन जाएँगे कि आप तो दोस्तों, आप सोचेंगे ज़रूर कि हमारे इस नींबू के पौधे पर इतने सारे फूल कहाँ से आए। कुछ लोग सोचते ज़रूर होंगे कि नर्सरी वालों के छोटे से पौधों पर ही क्यों फूल फल आते हैं, वो ऐसा क्या फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करते हैं जिसके कारण उनके पौधों पर फूल फल बने रहते हैं। नर्सरी वाले भी ऐसा ही ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल करते हैं जैसे कि हम डालते हैं, जैसे कि गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट या मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र। जबकि दोस्तों, आप नींबू का पौधा घर पर कभी भी लगाएँ तो आपको विशेष ध्यान रखना होगा कि छोटा पौधा हो तो एक से डेढ़ इंच के गमले में लगा सकते हैं, जबकि आपका बड़ा वाला पौधा हो तो दो से ढाई इंच के पॉट में लगाएँ। दो से ढाई इंच के पॉट में लगाएँगे तो आपके ये नींबू के पौधे की जो जड़ें हैं वो अच्छे से ग्रोथ करेंगी और आपका पौधा हेल्दी रहेगा। हेलो फ्रेंड्स, जब आपके नींबू के पौधे गर्मियों के मौसम में फल आएँ तो आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल अवश्य करें, जैसे कि मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र। ये देखिए, मैंने यहाँ पर 100 ग्राम सरसों खली ली हुई है। तो दोस्तों, आपको सरसों खली बाज़ार में आसानी से मिल जाएगी। ये भैंस के गाय के चारे के काम आती है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर 100 ग्राम सरसों खली ली हुई है और एक लीटर पानी में इसे घोले लेती हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक लीटर पानी ले लिया है और सरसों खली को भिगो दिया है। तो देखिए, इसे 24 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा यह मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र बनकर तैयार हो गया है, यानी सरसों खली का। तो आप भी इसी तरीके से फल वाले पौधे में मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल करेंगे तो आपके नींबू के पौधे फलों से लदे रहेंगे। ये देखिए, हमने आप दोस्तों कभी भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल करें तो आप पहले पौधे की गुड़ाई कर लें, जैसे कि मैंने पहले की थी।
अब इसमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र इस्तेमाल ज़रूर करें, जैसे कि मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल मैंने किया है। आपके भी कभी भी नींबू के पौधों पर फलों के चांस रहें तो आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे इस नींबू के पौधे पर कितना रिज़ल्ट निकल चुका है। तो आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में। Thank you.